उत्रपदेश राधिय सड़क परिवहन निगम के चेर्मेन महम्मद इफ्तिखारुद्दीन का विवादत वीडियो वारल होने के मामले में पुलिस जाच शुरू कर दी है आरोपे की वीडियो में वरिष्ट आई एस दूसरे समुदाय के लोगों को कट्टर पंती का पाट पड़ा रहे हैं वीडियो को उनके आवास में बनाया गया है मामले को तूल पकड़ता देख कानपूर के पुलिस कमिशनर असीम अरुण ने मामले की जाच के आदेश दिये दिये हैं इसको देखते हुए समाजिक संगठन भी इन पर सरकार से बरखास और मुकदमा दर्ज करने की मांग कर रहा है जिसको लेकर भगवान परशुरा महसबा के द्वारा सरकार से अपील की गई है कि उनके खिलाफ सक्त से सक्त कारवाई की जाए उन्होंने कहा कि ये एक समवैधानिक पद पर रहे कर इस तरीके से कारे कर रहे हैं ये इनको शोभा नहीं देता है जिसको लेकर वो सरकार से मांग करते हैं कि इनके उपर कारवाई की जाए एक वारियल वीडियो मेरे संग्यार में आया जिसमें एक डगती अपने आवास पर कुछ हिंदू और सनात्य धर्म के विपरीत अपनी बात कह रहा है और उसके साथ ही साथ वो इसलाम के वारे में लोगों को धर्म प्रणुतन करते हैं और धर्मांत्रन की बात कर रहा है उसको देखने पर बता चला कि वह ऐसा प्रतीत होता है कि यहां पर इप्तिकारुत दीन तो कानपुर वे मनला युक्तु थे और बिविन पदों पर प्रसास्निक पदों पर रह चुके हैं उद्योग नेदेसक भी थे वो उनके द्वारा ये वीडियो बनाय गया है उनका व अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो हमें लाइक करें सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और हां बेल आइकॉन दबाना ना भूले ताकि हर ख़बर का आपडेट आप तक पहुंचे तुरंद आप हमें इंस्टार ट्विटर और फेस्बुक पर भी फॉलो कर सकते हैं हमारे आईटी है